हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, iOS 15.7 एप्पल ने रिलीज़ किया है, iOS 16 भी रिलीज़ किया है, किस पे हमको अपडेट करना चाहिए। और एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है सामने निकल के आई है। iOS 15.7 पे अपडेट करेंगे तब भी ये प्रॉब्लम आएगी, iOS 16 पे अपडेट करेंगे तब भी ये प्रॉब्लम आएगी कि यहाँ पे जो है एक एरर हो गया है, कोई भी एप्लीकेशन आप अपडेट नहीं कर पा रहे हैं अपने iPhone पे, चाहे वो iOS 15.7 पे हो चाहे वो iOS 16 पे हो। ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए यहाँ पे कोई स्क्रीनशॉट नहीं है, एक्चुअल में यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन जो है इस iPhone पे मैं अपडेट नहीं कर पा रहा हूँ। App Store के अंदर जो है यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। जैसे मैं अपडेट पे रखता हूँ यहाँ पे आ जाता है कि एप्पल ने अपने टर्म्स एंड कंडीशन चेंज किया है और यहाँ पे जो है आपको फिर एक एरर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे एग्री पे टैप करता हूँ और अभी यहाँ पे एक एरर जो है वो पॉपअप हो जाएगा। तो ये एरर क्यों पॉपअप हो रहा है या ऐप्स जो है वो अपडेट क्यों नहीं हो रहे हैं, उसका रीज़न ये है कि यहाँ पे जो है iOS 16 और iOS 15.7 ये जो एप्पल ने रिलीज़ किया है इसकी वजह से इनके सर्वर्स हो गए बहुत ज़्यादा बिजी। इसकी वजह से आपको App Store में जो है प्रॉब्लम यहाँ पे देखने मिल रहा है, एरर आ रहा है और ये अपडेट आप नहीं कर पा रहे। देखिए यहाँ पे एरर आ चुका है, अपडेट नहीं कर पा रहा। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं iOS 16 में ही आ रहा है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे दिखा देता हूँ सेटिंग्स के अंदर जनरल में जाके कि iOS 15.7 पे मेरा iPhone 12 Pro जो है वो अपडेटेड है। अब यहाँ पे इसको रख देते हैं साइड में थोड़ी देर के लिए और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि iOS 15.7 यहाँ पे अपडेट जो है एप्पल ने पुश क्यों किया है जब iOS 16 जो है फाइनल स्टेबल वर्जन सामने आ चुका है। अब इसका रीज़न ये है गाइस कि iOS 16 जो है एक नया अपडेट है, हो सकता है आपके iPhone के ऊपर ये अपडेट करने पे थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स हो, लाइक बैटरी ड्रेन हो सकता है या पुराना iPhone है थोड़ा बहुत लैग कर सकता है। उस केस में अगर आपको iOS 16 पे अपडेट नहीं करना है तो एप्पल ने आपके लिए iOS 15.7 पुश किया है। अब जब आप अपने iPhone के सेटिंग में जाएंगे, जनरल में जाएंगे, सॉफ्टवेयर अपडेट में जाएंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने मिलेगा जहाँ पे सबसे पहले लिखा होगा iOS 15.7, इसको आप डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हो। और दूसरा ऑप्शन है ऑल्सो अवेलेबल में iOS 16.0। अब यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज हो जाएगा, तीन जी बी का अपडेट है, डाउनलोड इंस्टॉल आप कर सकते हैं। और अगर आप करेंगे तो जो मैंने वीडियो अब इसके पहले बनाया है उसमें आप चेक कर सकते हैं क्या कुछ नया है। लेकिन iOS 15.7 जो है एक अर्जेंट और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि यहाँ पे जो कुछ वल्नरेबिलिटीज़ थी, जो भी आपके चीज़ें एक्सप्लॉइट हो सकती थी आपके iPhone में हैकर्स के ज़रिए से, उसको यहाँ पे फिक्स करने के लिए एप्पल ने ये वाला अपडेट पुश किया है। इसको डाउनलोड इंस्टॉल करना जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप iOS 16 पे नहीं जाना चाहते हो तो। अगर आप सोचो कि iOS 15.6.1 पे रहूँगा, ऐसा मत करना, क्योंकि एप्पल ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी अपडेट जो है वो पुश किया है और आपको अपडेट रिलेटेड वार्निंग भी जो है न्यूज़ वेबसाइट्स पे देखने मिल जाएगी। अब यहाँ पे मेरे दो आईफोन्स है, एक है iPhone 13, दूसरा है iPhone 13 Pro। अब इस पे दोनों पे मैंने iOS 16 जो है वो डाउनलोड इंस्टॉल करके रखा है, आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये iOS 15.7 जो है मैंने अपने iPhone 12 Pro पे डाउनलोड इंस्टॉल किया है। अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको सब कुछ वैसा ही नजर आएगा क्योंकि iOS 15 है और सिक्योरिटी फिक्सेस जो है यहाँ पे एप्पल ने किया है इस वाले अपडेट के अंदर। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि iOS 15.7 जो है ये साढ़े पाँच सौ एम बी के आसपास का या दो सौ तीन सौ एम बी का भी देखने मिलेगा जिस वर्जन से आप अपडेट करे हो।
अपडेट से पहले दो सौ बाईस जी बी का अवेलेबल फ्री स्पेस था इस Phone के ऊपर और मोडेम फर्मवेयर था 2.54.02। एक्चुअली ये iOS 15.5 पे था और अपडेट के बाद यहाँ पे टू ट्वेंटी फोर जी बी का जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो हमको देखने मिल रहा है। दो जी बी से अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ा है, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। नया मोडेम फर्मवेयर भी आया तो नेटवर्क रिलेटेड कोई इशू अगर आपको रहेगा तो वो यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व करने की कोशिश इसमें किया होगा। अब यहाँ पे बेंचमार्क चेक कर लेते हैं। अब iOS 15.6.1 का बेंचमार्क यहाँ पे नहीं है मेरे पास, लेकिन फिर भी थोड़े पुराने वर्जन का है तो वो चेक कर लेते हैं। तो पिछला वाला जो अपडेट था यहाँ पे वो मैंने किया था इस वाले डिवाइस के ऊपर मई में। तो मई में था सिंगल कोर का स्कोर 15903976 और आज जब मैंने ये चीज़ किया तो 15903925। तो यहाँ पे सिंगल और मल्टी कोर का स्कोर जो है कम नहीं हुआ, यानी कि एप्पल ने इस डिवाइस को स्लो करने की कोशिश नहीं किया है। और जीपीयू स्कोर जो इस वाले अपडेट में निकल के आया वो है 9519। एक्चुअली मेरा प्राइमरी डिवाइस नहीं है तो इसलिए मैंने अपडेट से पहले वाला स्कोर जो है यहाँ पे निकाला नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे अपडेट्स आ गए। लेकिन आपके पास अगर ये वाला डिवाइस है तो आप कंपेयर कर सकते हो। यहाँ पे स्लो डाउन नहीं किया एप्पल ने इन डिवाइसेस को, बस यहाँ पे जो है iOS 15.7 रिलीज़ किया है ताकि अगर आपको iOS 16 पे नहीं जाना है तो आप ये वाला अपडेट जो है वो डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं अपने iPhone के ऊपर। आई होप आपको समझ में आ गया कि iOS 15.7 जो है ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, लेकिन उन लोगों के लिए जो iOS 16 पे नहीं जा रहे तो इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी फिक्सेस के लिए अपडेट पुश किया है एप्पल ने। और App Store का जो एरर आ रहा है वो क्यों आ रहा है वो भी आपको समझ में आ गया। तो इसके लिए आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है, बेसिकली आपको वेट करना पड़ेगा, एप्पल अपने एंड पे जो है इसको फिक्स करेगा। iOS 15.7 और iOS 16 दोनों पे ये एरर आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.